अमेरिका की चुनोती को चैलेंज करने के बाद अब लगता है कि इसराइल के बुरे दिन शुरू हो गए है अभी तक इसराइल गाजा पटी में हमास के लडाकों पर हमले कर रहा था तो उसके पीछे अमेरिका की ताकत थी इसराइल पर अमेरिका का हाथ होने की वज़े से इराग के कई समुख बहुत खुल कर इसराइल के खिलाफ आउपरेशन नहीं पर रहे थे लेकिन अमेरिका के हाल के एक बयान ने इसराइल के विरोधियों को ताकत दे दूए दरसल कुछ दिर पहले ही अमेरिका ने इसराइल को चेतावनी दी थी कि वो गाजा में आम लोगों का नरसी मधाब न करे नहीं तो अमेरिका उसे मदद देना बंद कर देगा इसके जवाब में इसराइल ने कहा कि अमेरिका मदद बंद कर देगा तब भी वो रुकने वाला नहीं है उसके पास हत्यार और लगने की गशमता है इससे इसराइल के विरोधियों को साफ इशारा मिल गया कि अब अमेरिका उस तरह से इसराइल का साथ नहीं देगा जैसा कि अभी लगते रहा था इस पूरे घटना करम के बाद जैसे जैसे इसराइल गाजा में अपनी कुरूरता बढ़ाता जा रहा है अब उसे इराकी इसलामी रेजिटन्स का उसी भाशा में जवाब ही मिल रहा है इराकी समूने फिलिस्तिनिक शित्रों में ओपरेशन अल अरकाब शुरू कर दिया है इस उपरेशन के तहट इराकी सम्मूह ने इसराइली कबजेवाले वाडी अरीहा और वीगल अल सावे के पूर मेस्तित निवातिम एर्वेस में महत्वपूर लक्षों को निशाना बनाया है इस समू द्वारा जारी एक बयान के नुसार आपरिशन अल अरकाब के तहट इसराइल द्वारा कबजाए गए इलाकों में प्रूज मिसाईलों से हमला किया गया है समू का कहना है कि निर्दोश महिलाओं और बच्चो सहित फिलिस्तिनी नाजिकों पर इसराइल द्वारा किये गए अत्याचार और उनके नरसंगार के जवाब में यह अभियान चलाया है समू ने हाइफा और रिफाइनरी पर गुरुवार को ताजा ड्रोन हमला किया है इस से पहले बुद्वार को इस समू ने ड्रोन के जरीए दक्षडी कबजे वाले फिलिस्तिन में उम अल रशरश या इलाट में एक सेनिठी गाने को निशाना बनाया सूत्रों के मताबिब हमले के लिए समू ने अल अरफाद आदमगादी ड्रोन का इस्तेमाल किया दूसरे ड्रोन के बारे में अभी जानकारी नहीं मिल सकी है ये नया अभियान शुरू करने से पहले इराकी समू ने इसराइली निवातिम एरबेस पर लगतार निशाना सादा है इस एरबेस में सबसे लिटेस हमला 9 माई को हुआ था जिस तरह से इसराइल के खिलाफ हमने बढ़ रहे हैं तो हो सकता है कि आप उसे अपनी उस गल्दी का पच्तावा हो जो उसने अमेरिका की चनौती को चैलेंज करके किया हाला कि आगे युद्ध की दिश्रा क्या होगी क्या फिर इसराइल को घिरता देख अमेरिका वापस इसराइल का साथ देगा इसके जवाब के लिए युद्ध में शामिल देशू और सम्हों के अगले कदम का इंतिजार करना होगा क्या है